Welcome back everyone, welcome to civil services study. Practice set number 334 पर आ जाइए UPPCS के लिए। फोकस करेंगे इसमें हम एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी के प्रश्नों पर। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन पर आ जाइए। स्तनधारियों से रिलेटेड दो स्टेटमेंट है यहाँ पर। स्तनधारी यानी मैमल्स। स्तनधारियों के शरीर पर बाल नाखून तो पाए जाते हैं लेकिन सींग नहीं पाए जाते, और इनमें पृथ्वी पर पाए जाने वाले अन्य जंतुओं की तुलना में अधिक जटिल मस्तिष्क और तंत्रिका तंत्र पाया जाता है। बताइए कौन सा करेक्ट है। देखिए पहला स्टेटमेंट बोल रहा है कि स्तनधारियों के शरीर पर बाल पाए जाते हैं, नाखून पाए जाते हैं, लेकिन सींग नहीं पाए जाते। क्यों? गाय स्तनधारी नहीं है क्या? अरे भैंस स्तनधारी नहीं है क्या? बताइए। एक सींग वाला गेंडा स्तनधारी नहीं है क्या? वो भी तो स्तनधारी है। गलत है पहला वाला स्टेटमेंट, दूसरा वाला करेक्ट है केवल। तो देखिए विश्व भर में स्तनधारियों की लगभग पाँच हज़ार प्रजातियां पाई जाती हैं। स्तनधारी प्रजाति की संख्या अन्य प्रजातियों की तुलना में भले ही कम हो, परंतु पारितंत्र को सबसे अधिक प्रभावित करते हो आप लोग। अब देखिए स्तनधारी के शरीर पर बाल भी पाए जाते हैं, नाखून भी पाए जाते हैं और क्रेटिन से बने हुए सींग भी पाए जाते हैं। ठीक है, मनुष्य में नहीं पाए जाते हैं लेकिन दूसरे जानवरों में तो पाए जाते हैं जो मैमल्स हैं। स्तनधारियों में अन्य जंतुओं की अपेक्षा अधिक जटिल मस्तिष्क और तंत्रिका तंत्र पाया जाता है, यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम। देखिए ये प्राय वार्म ब्लडेड होते हैं, मतलब समतापी प्राणी होते हैं। समतापी प्राणी कौन? जो वातावरण के साथ अपने शरीर के तापमान को नहीं बदल पाता। जैसा आपका सैंतीस डिग्री है, मसूरी मनाली चले गए तो वहाँ तो बारह तेरह डिग्री मिलेगा, तो आपका वहाँ भी सैंतीस ही रहेगा, इसलिए आपको ठंड लगने लगेगी, ब्लोवर चलाना पड़ेगा, गर्म कपड़े पहनने पड़ेंगे। ठीक है, अगर आप गिरगिट होते तो सत्रह वहाँ तेरह, वहाँ जाकर तेरह हो जाता आपका, बारह होता तो बारह हो जाता, सत्रह होता तो सत्रह हो जाता। अब देखिए इनके जो फेफड़े होते हैं अधिक विकसित होते हैं, जो लंबे जीवन काल में श्वसन के लिए अत्यधिक सहायक होते हैं। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। निम्नलिखित में से कौन सा जंतु आर्थ्रोपोडा समूह के अंतर्गत नहीं आता है? तिलचट्टा, इसको बोलते हैं कॉकरोच, काकरोच, ये तो है आर्थ्रोपोडस। झींगा भी आर्थ्रोपोडस है, मक्खी भी तो आर्थ्रोपोडस है, जोक एनेलिड है। तो देखिए आर्थ्रोपोडा अकशेरुकी जंतु होते हैं। आर्थ्रोपोडा समूह के प्रजातियों की संख्या पृथ्वी पर सबसे अधिक है। इनका जो शरीर है पेट, वक्ष और सिर में बटा रहता है। ये प्रायः एक लिंगी होते हैं और कीट भी इसी प्रजाति में आते हैं। तिलचट्टा हो गया, झींगा हो गया, मक्खी हो गई, केकड़ा, ये सारे के सारे आर्थ्रोपोडस हैं, ठीक है। लेकिन जो जोक है ना, जोक हो गया, केचुआ हो गया, ये एनिलिड है। बचपन में साइंस अगर ली होगी तो पता होगा आपको। जंगली गधे को आईयूसीएन की लाल सूची की किस श्रेणी में रखा गया है? भारत के पश्चिमी भारत में मिलता है जंगली गधा, खासकर गुजरात में। क्रिटिकली इंडेंजर्ड नहीं है, संकटग्रस्त है, मतलब इंडेंजर्ड है, विलुप्त नहीं हुआ है अभी। तो देखिए, सॉरी फॉर this, B होना चाहिए, संकटग्रस्त है, एक में तो गंभीर रूप से संकटग्रस्त है ना। तो जंगली गधा भारतीय मरुस्थल क्षेत्र का प्रमुख जंतु है। ये पश्चिमी भारत के साथ साथ आपको मिलेगा दक्षिणी पाकिस्तान में और दक्षिणी पूर्वी ईरान के क्षेत्रों में। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में जंगली गधे को इंडेंजर्ड श्रेणी में रखा गया है, मतलब संकटग्रस्त। सस्टेनेबल डेवलपमेंट, सतत विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? सतत विकास समाज, पर्यावरण तथा अर्थव्यवस्था का संतुलित एकीकरण है। सतत विकास की आधुनिक संकल्पना the Brundtland report द्वारा हमारा साझा भविष्य से प्राप्त की गई है। पर्यावरण एवं विकास पर विश्व आयोग सतत विकास से ही संबंधित है क्या? नहीं है। दोनों सही है, ए और बी, सी गलत है। तो सतत विकास यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट एक ऐसी प्रक्रिया है या एक ऐसा विकास है जो हमारी आने वाली पीढ़ियों के हितों से समझौता किए बिना वर्तमान पीढ़ी की आवश्यकता को भी पूरा करता है। आसान शब्दों में समझे तो हम सतत विकास समाज, पर्यावरण और अर्थव्यवस्था का संतुलित एकीकरण है। सतत विकास की संकल्पना का वास्तविक विकास उन्नीस सौ सतासी में हमारा साझा भविष्य नामक रिपोर्ट, जिसे the Brundtland report के नाम से जाना जाता है, के आने के बाद से इस शब्द का व्यापक रूप से प्रयोग किया जाने लगा। देखिए, संयुक्त राष्ट्र द्वारा सतत विकास के संबंध में गठित आयोग ने विकास के लिए परिवर्तन हेतु वैश्विक प्रारूप का प्रस्ताव पेश किया और इस आयोग का औपचारिक नाम पर्यावरण एवं विकास पर विश्व आयोग था। इसलिए सी गलत है, तो सही उत्तर होगा डी, यानी ए और बी दोनों। निम्नलिखित में से सतत विकास के उद्देश्य हैं गरीबी निवारण और सतत आजीविका, प्राकृतिक और मानव निर्मित संसाधनों का संरक्षण, नवीकरणीय संसाधनों पर निर्भरता और ऊर्जा दक्षता। मेरा गला थोड़ा खराब है तो अब आज बदली हुई हो सकती है, बताइए। कोरोना नहीं है, वैसे ही खराब है। सतत विकास के उद्देश्य बताइए। सारे के सारे तो लग रहे हैं पढ़ने में, सही तो लग रहे हैं, डी है इसका आंसर। तो देखिए, मानव तभी तक इस पृथ्वी पर है जब तक कि पशु पक्षी पेड़ पौधों या अन्य शब्दों में जो है जैविक विविधता विद्यमान है। स्वतंत्र रूप से मानव का कोई अस्तित्व नहीं है। इसलिए सतत विकास की अवधारणा को अपनाते हुए निम्नलिखित उद्देश्य निर्धारित किए गए हैं। कौन कौन से हैं वो? गरीबी निवारण एवं सतत विकास, पर्यावरण अनुकूलन मानवीय गतिविधियां, प्राकृतिक और मानव निर्मित संसाधनों का संरक्षण, उत्पादन अवसरों का विकास, नवीकरणीय संसाधनों पर निर्भरता और ऊर्जा दक्षता।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। भारत द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का निर्माण किस सम्मेलन के अंतर्गत हुआ था? पेरिस सम्मेलन। तो देखिए, नवीकरणीय स्रोतों पर अपनी निर्भरता बढ़ाने के लिए वर्ष 2015 में कॉप 21 पेरिस सम्मेलन के दौरान भारत और फ्रांस के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की शुरुआत हुई थी। 2015 याद रखना। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। भारत ने कब जैव विविधता अभिसमय पर हस्ताक्षर किए थे? किए भी हैं? किए तो हैं। कब किए? कब किए? उन्नीस सौ बयानवे या दो हज़ार तीन नहीं है, दो हज़ार दो भी नहीं है, इन दोनों में से एक है, बताइए कब? उन्नीस सौ चौरानवे। तो देखिए, भारत ने जलवायु परिवर्तन संबंधी संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन पर हस्ताक्षर के साथ साथ उन्नीस सौ चौरानवे में जैव विविधता अभिसमय पर भी हस्ताक्षर किए थे। भारत सतत विकास को बढ़ावा देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय समझौतों एवं अभिसमयों का अनुपालन करने में कभी पीछे नहीं हटा है। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन ब्राजील के रियो डी जेनेरियो शहर में कब किया गया था? ये सारी की सारी डेट जो है ना इंपॉर्टेंट है, आपको पता होनी चाहिए। उन्नीस सौ बयानवे में। तो पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो शहर में आयोजित किया गया था। और ब्राज़ील दक्षिणी अमेरिका के दस देशों के साथ स्थलीय सीमा बनाता है। और दक्षिणी अमेरिका में कुल कितने देश? पंद्रह देश। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। और ब्राज़ील के घास के मैदानों को क्या कहते हैं? कैंपास। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तीन स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट है। पहला स्टेटमेंट है, एजेंडा 21 को पृथ्वी शिखर सम्मेलन के दौरान अपनाया गया था। एजेंडा 21 सतत विकास हेतु वैश्विक कार्य योजना है। पर्यावरण एवं विकास संबंधी रियो डी रियो घोषणा पत्र पर पृथ्वी शिखर सम्मेलन के दौरान सहमति ये रह कैसे गया हुई थी। बिल्कुल ये करेक्ट है तीनों के तीनों स्टेटमेंट। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number D one two three. Question number दस पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। पहला स्टेटमेंट है, अनुवांशिक विविधता का आशय किसी समुदाय की एक ही प्रजाति के जीवों के जीन में होने वाले परिवर्तन से है। एक ही प्रजाति, प्रजातियों में अनुवांशिक विविधता जितनी अधिक होगी उनके बीच समानता उतनी ही कम होगी। क्या? बिल्कुल करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। तो अनुवांशिक विविधता का आशय किसी समुदाय की एक ही प्रजाति के जीवों में एक ही प्रजाति के जीवों के जीन में होने वाले परिवर्तन से है। प्रजातियों में आनुवांशिक विविधता जितनी अधिक होगी उनके बीच समानता उतनी ही कम होगी, अर्थात आनुवांशिक विविधता कम होने के साथ ही जीवों में समानता बढ़ती है।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो स्टेटमेंट है यहाँ पर बताना कि इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। उच्च अक्षांशों से निम्न अक्षांशों की ओर जाने पर बायोडाइवर्सिटी मतलब जैव विविधता में कमी होती है। टुंड्रा एवं टैंगा जलवायु क्षेत्रों में उष्णकटिबंधीय वर्षावन की वर्षावन वाले क्षेत्रों की तुलना में अधिक जैव विविधता पाई जाती है। यह अपनी सुंदर सी पृथ्वी एक रेखा खींचेंगे बीच में काल्पनिक जीरो डिग्री। ये कौन सी रेखा है? भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा है? इक्वेटर। सबसे ज़्यादा रेनफॉल यहाँ पर, सबसे ज़्यादा सनलाइट यहाँ पर, तो पेड़ पौधे जो होंगे सबसे अधिक होंगे यहाँ पर। 200 सेंटीमीटर या उससे भी अधिक वर्षा होती है यहाँ पर। अब यह हो गया पोल्स मतलब ध्रुव, उत्तरी ध्रुव, यह हो गया नीचे का दक्षिणी ध्रुव। अब यहाँ से चाहे ऊपर की तरफ चले जाओ उत्तरी गोलार्ध में, चाहे नीचे की तरफ चले जाओ दक्षिणी गोलार्ध में, यहाँ जैव विविधता अधिक होती है। ऊपर जाते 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 कम होती जाती है, यहाँ बिल्कुल कम होगी। इस तरह ऊपर होगा जाते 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 कम होती जाएगी। ऊपर से नीचे जाओगे तो बढ़ती जाएगी, यहाँ से इधर जाओगे तो बढ़ती जाएगी, ठीक है, यहाँ से नीचे जाओगे, यानी देखा जाए तो उच्च अक्षांशों से निम्न अक्षांश, ये निम्न अक्षांश है ना, अब यहाँ बढ़ता जाएगा अक्षांश, ठीक है, ये ज़ीरो डिग्री या पाँच डिग्री होगा, फिर साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा आ जाएगी, फिर और बढ़ेगा और बढ़ेगा, एक सौ अस्सी तक जाएगा, ठीक है, यहाँ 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 इसी तरह से चलता है। तो उच्च अक्षांशों से निम्न अक्षांश की तरफ जाएंगे तो जैव विविधता घटती है, सॉरी यहाँ से नीचे जाने पर बढ़ती है, यहाँ से ऊपर जाएंगे तब घटेगी। अब उच्च अक्षांशों से निम्न अक्षांशों की ओर जाने पर जैव विविधता कमी होती है वो लिखा है, जबकि यहाँ की तरफ तो बढ़ेगी ना, ऊपर कम है तो यहाँ अधिक होना चाहिए, इसलिए गलत है पहला स्टेटमेंट। और टुंड्रा टैंगा जलवायु क्षेत्रों से तो कहीं ज़्यादा जैव विविधता होती है उष्णकटिबंधीय वर्षावनों में, ठीक है, तो गलत है दूसरा स्टेटमेंट भी, मतलब देखा जाए तो यहाँ अधिक लिखा तो कम होना चाहिए तभी सही होगा। टुंड्रा टैंगा की अपेक्षा यहाँ अधिक होती है, तो कौन सा सही है? कोई भी सही नहीं है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो देखिए उच्च अक्षांशों में निम्न अक्षांशों यानी ध्रुवों से विषुवत रेखा की ओर जाने पर तथा पर्वतीय क्षेत्रों में जैसे जैसे हम नीचे की ओर जाते हैं तो जैव विविधता में जो है वृद्धि होती है, ठीक है, निम्न से उच्च की तरफ जाएंगे तो कमी होगी। टुंड्रा एवं टैंगा जलवायु क्षेत्रों में जीवों और वनस्पतियों के लिए पारिस्थितियाँ जो है अत्यंत ही प्रतिकूल हैं, जिसके कारण टुंड्रा एवं टैंगा जलवायु क्षेत्रों में विषुवतीय रेखीय एवं उष्णकटिबंधीय वर्षावनों की तुलना में जो है जैव विविधता कम होती है। क्वेश्चन नंबर बारह पर आ जाइए, निम्नलिखित में से कौन सा भौगोलिक क्षेत्र में जैव विविधता के लिए संकट नहीं है?
विदेशी प्रजातियों का प्रवेश, जलवायु परिवर्तन, सरकार को प्रोत्साहन, आवास विखंडन। विदेशी प्रजातियों या जातियों का प्रवेश है, जलवायु परिवर्तन भी है, हैबिटाट लॉस कर दोगे उनका, घर उजाड़ दोगे तो मर ही जाएंगे ना बेचारे। शाकाहार को प्रोत्साहन नहीं है, शाकाहार को प्रोत्साहन तो प्रोत्साहन से तो जैव विविधता बढ़ती है, घटती थोड़ी है। तो भौगोलिक क्षेत्र में जैव विविधता के संकट के लिए निम्नलिखित कारक उत्तरदायी हैं, जैसे कि आवास का विखंडन, हैबिटाट लॉस हो गया, विदेशी प्रजातियों का प्रवेश, जलवायु परिवर्तन, ग्लोबल वार्मिंग आदि। शाकाहार को प्रोत्साहन देने से जैव विविधता में वृद्धि होती है, कमी नहीं होती। शाकाहार प्रोत्साहन से जो है पौधों और फसलों की उत्पादकता बढ़ने के लिए संकरण को बढ़ावा दिया जाता है, जिससे जैव विविधता अधिक समृद्ध होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन पर आ जाइए। भारत में निम्नलिखित में से कौन से वन पाए जाते हैं? भारत में कौन से वन पाए जाते हैं? ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट, 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा, शीतोष्ण कटिबंधीय वन भी पाए जाते हैं, शंकुधारी सभी तो पाए जाते हैं। इस तरह के प्रश्न फ्री के नंबर होते हैं। तो भारत में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन से लेकर शीतोष्ण कटिबंधीय तथा शंकुधारी वन पाए जाते हैं। इसके अलावा कम वर्षा वाले क्षेत्रों में कंटीले वन झाड़ियाँ भी मिलेंगी और जहाँ तहाँ दूसरे वृक्ष पाए जाते हैं। हॉटस्पॉट शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? नॉर्मन मायर्स के द्वारा। Option number A. A G Tansley ने पारितंत्र दिया था, जगदीश चंद्र बसु ने पौधों में भी जीवन है उसकी खोज की थी। नॉर्मन बोरलॉग को विश्व स्तर पर हरित क्रांति का जनक कहा जाता है और भारत में एम एस स्वामीनाथन। तो हॉटस्पॉट शब्द का सबसे पहले जो प्रयोग है 1988 में, 1988 में नॉर्मन मायर्स द्वारा किया गया था। नंबर 15 पर आ जाइए। पंद्रह प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जो है सही सुमेलित है? सूची एक दिया, सूची दो दिया, प्रजाति दिया और दिए हैं उससे संबंधित भौगोलिक क्षेत्र। तो बताइए, काली गर्दन वाली सारस कहाँ पाई जाती है? नीलगिरी लंगूर कहाँ पाया जाता है? चिंकारा कहाँ पाया जाता है? और सांबर हिरन कहाँ पाया जाता है? काली गर्दन वाली सारस पाई जाती है ट्रांस हिमालय क्षेत्र में, तो गलत हो गया पहला स्टेटमेंट। नीलगिरी लंगूर मिलेगा आपको वेस्टर्न घाट में, तो दूसरा भी गया। चिंकारा भारतीय मरुस्थल में पाया जाता है, ठीक है, यानी राजस्थान के क्षेत्रों को, गलत गया तीसरा भी। और सांबर हिरन पाया जाता है दक्कन प्रायद्वीप क्षेत्र में, तो गया चौथा भी। सबके सब गलत हो गए तो भाई।
वैसे तो एक से पता चल जाता आपको, सारे कट जाते हैं, ठीक है, कोई नहीं, डी है इसका आंसर। तो काली गर्दन वाले जो सारस है वो ट्रांस हिमालय क्षेत्र में पाए जाते हैं और आईयूसीएन की रेड लिस्ट में जो है संवेदनशील जीवों की श्रेणी में इसको रखा गया है। नीलगिरी लंगूर जो है पश्चिमी घाट की नीलगिरी पहाड़ियों में पाए जाते हैं, इन आईयूसीएन की इन्हें भी संवेदनशील श्रेणी में रखा गया है। चिंकारा की बात करें तो भारतीय मरुस्थल क्षेत्र में पाया जाता है और चिंकारा जो है आईयूसीएन की कम खतरे मतलब लीस्ट कंसर्न वाली श्रेणी में इसको रखा गया है। सांबर हिरन की बात करें तो भारत के दक्कन प्रायद्वीप क्षेत्र में पाया जाता है और इन्हें आईयूसीएन की संवेदनशील श्रेणी में रखा गया है। तो ये पंद्रह प्रश्न थे पर्यावरण और पारिस्थितिकी के, इन्वायरमेंट इकोलॉजी के, न केवल स्टेट PCS बल्कि यूपीएससी के लिए भी इम्पोर्टेंट है। कम से कम एक बार इन पर नज़र मार लेना अच्छे से। धन्यवाद।